इसकी सी बी आई जांच होनी चाहिए और कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। रूह कांपनी चाहिए लोगों की कि अपन ऐसा बच्चों का भविष्य बेच नहीं सकते।
सरकार को ये कहना चाहूँगा, जो भी इसमें एजेंसियां सम्मिलित है, कि आप एक इतना बड़े लेवल पे एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रहे हो, मगर और ये भविष्य, लोगों के सपने, माता पिता की अभिलाषाएं, ये सब एक मात्र एग्ज़ाम की बिना पे टिका हुआ है। उसमें आप एग्ज़ाम कंडक्ट करवाते हो, आनन फानन में रिज़ल्ट उसका निकालते हैं। रिज़ल्ट में इस लेवल पे धांधलियाँ मिलती हैं जो एक सेंटर पे जो एग्ज़ाम का फुल मार्क्स है सेवन ट्वेंटी, उसमें तो आउट ऑफ आउट बच्चे ला रहे हैं, और वो भी इसके इतिहास में फर्स्ट टाइम हुआ है, NEET के इतिहास में एक सेंटर से इतने बच्चे पास हुए हैं। तो ये तो एक जो सजग नागरिक है, थोड़ा भी पढ़ा लिखा हुआ है, वो इस पहली प्रतिक्रिया उसकी यही रहेगी कि हाँ इसमें कुछ ना कुछ हुआ है। तो मुझे नहीं लगता ये सरकार को और जो भी एजेंसी ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती है, इनको टाइम लगा होगा कि ये समझने में कि एग्ज़ाम में कहीं ना कहीं किसी ना किसी लेवल पे कुछ ना कुछ खामियां रही हैं, और उनको मानते हुए त्वरित प्रतिक्रिया करते हुए इस एग्ज़ाम को रद्द करवा करना चाहिए और आगे एक अच्छा मैसेज दें बच्चों में कि उनके सपने नहीं टूटे, उनके माता पिता के सपने नहीं टूटे।
लोग ने देखा कि seven twenty out of seven twenty sixty seven students के जितने आए थे, तो इससे ये तो साबित होता है कि सब तो डिज़र्विंग नहीं होंगे। तो अगर डिज़र्विंग कैंडिडेट को सीट नहीं मिलेगा मेडिकल कॉलेज में, तो बच्चों के लिए भी ये काफ़ी अनफेयर रहेगा। उन्हें प्रिपेयर करने का मन नहीं करेगा जो लोग इतने सालों से प्रिपेयर कर रहे हैं। हम खुद दो साल से प्रिपेयर कर रहे हैं NEET के लिए, तो और फ्यूचर नेशन के लिए भी उतना अच्छा नहीं है कि अगर मेडिकल डॉक्टर्स अगर उतने अच्छे नहीं बन पाए तो। तो हम यही चाहेंगे कि अगर री NEET हो और सुप्रीम कोर्ट इसमें प्रॉपर वेरिफिकेशन करते हुए डिसीजन ले, तो बच्चों का फ्यूचर भी सिक्योर होगा और नेशन को भी ऑथेंटिक डॉक्टर्स मिलेंगे फ्यूचर।
NEET के एग्ज़ाम में जिस तरह की गड़बड़ी मिल रही है उसके लेकर क्या प्रतिक्रिया है आपकी?
देश के अंदर जो युवा सबसे पहली एग्जाम देने के लिए तीन साल ड्रॉप करता है, अपने भविष्य को निकालने के लिए सबसे कड़ी मेहनत करके वो अपने भविष्य के अग्रसिव पे एक पद पे चल रहा होता है, वहीं पे उसके साथ इतना बड़ा धोखा हो जाता है, पेपर लीक हो जाता है। ये छोटी बात नहीं है। चौबीस लाख स्टूडेंटों ने एग्जाम दिया है, अस्सी हज़ार कॉलेज है पूरे इंडिया के अंदर, अस्सी हज़ार कॉलेजों के अंदर एडमिशन लेने वाले का भविष्य ब्यूरोक्रेसी के लोग इतने अच्छे तरीके से बेच रहे हैं, इतने स्मार्ट तरीके से बेच रहे हैं। जिस दिन लोकतंत्र का रिजल्ट आने वाला था, अपनी कमियों को और अपने भ्रष्टाचार को छुपाने के लिए उसी दिन रिजल्ट जारी करते हैं। इससे बड़ा भ्रष्टाचार युवाओं के साथ कभी हो नहीं सकता। जितना बड़ा धोखा किया है एजेंसी ने, मैं तो केंद्र सरकार से और जितनी भी राज्य सरकार हैं उन सभी से मांग करता हूं कि ऐसी एजेंसियों पर बैन लगे और जो भ्रष्ट अधिकारी हैं उन पर ऐसी कार्रवाई हो, भविष्य के अंदर ये भ्रष्ट अधिकारी कुछ भी करने से पहले सोचे कि रूह कांपनी चाहिए लोगों की कि अपन ऐसा बच्चों का भविष्य बेच नहीं सकते। इसकी सी बी आई जांच होनी चाहिए और जितने भ्रष्ट लोग हैं उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए।